नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineclasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस में निकली कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव की भर्ती के बारे में। तो आप सभी को पता है दोस्तों, दिल्ली पुलिस में कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव मेल और फीमेल की भर्ती के लिए आवेदन स्वीकार किए जा रहे हैं। तो अगर आपने आवेदन अभी तक नहीं किया है तो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, और अगर आपने आवेदन कर दिया है फिर भी आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेन्ट वीडियो है। तो दोनों ही कंडीशन में दोस्तों अगर आपने आवेदन किया है या नहीं किया है तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो ये है, क्योंकि दोस्तों एसएससी ने 21 अगस्त के लिए अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे दो इम्पोर्टेंट नोटिस इस भर्ती से रिलेटेड जारी किए हैं। तो दोनों नोटिस को मैं आपके लिए हिंदी में बिल्कुल प्रॉपर तरीके से बता दूंगा आज कि इस नोटिस में इन्होंने एसएससी ने क्या बोला है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ, ये है वो ऑफिशियल नोटिस जो एसएससी ने अपनी वेबसाइट पे पब्लिश किया था। लेकिन यहाँ पर दोस्तों ये 7 सितंबर से, मतलब ये जो नोटिस था वो ये नोटिस था कि आपकी जो है वो भर्ती कैसे होगी, कितनी पोस्ट पे होगी और आपकी जो ऑनलाइन एप्लीकेशन वो कब से कब तक शुरू की जाएंगी। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों 1 अगस्त से 7 सितंबर 2020 के बीच में आपका जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप की जा रही हैं। तो जो नोटिस है उनके बारे में मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ। ठीक है, तो पहला नोटिस दोस्तों ये है जिसमें इन्होंने साफ-साफ बोला है, candidates may refer to para 3 vacancies of the notice of aforesaid examination. ठीक है, तो पैरा 3 में दोस्तों क्या दिया गया है वो मैं आपके लिए दिखा देना चाहता हूँ। पैरा 3 में है, हम इसको नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो आप देखेंगे पैरा 3। ठीक है, vacancies, the details of vacancies are as under. अब ये क्या बोल रहे हैं दोस्तों, total vacancies under OBC column में भी रीड एज 1123 इंस्टेड ऑफ 1133। तो दोस्तों यहाँ पर जो ये ऑफिशियल नोटिस निकला था, यहाँ पर जो इनकी ओबीसी की टोटल वैकेंसीज थी इस कॉलम में आप देखेंगे 1133 छपा हुआ आया था। लेकिन अभी एसएससी ने बोला है कि यहाँ पर 1133 वैकेंसी नहीं, ये 1123 वैकेंसी है। तो आपकी जो है सॉरी, यहाँ पे आपके यहाँ पे जो ओबीसी के लिए वैकेंसीज है वो 10 वैकेंसीज कम हो गई हैं, 1133 की जगह 1123 वैकेंसीज हैं। पहला नोटिस ये हो गया। उसके बाद में दोस्तों दूसरा नोटिस भी मैं आपके लिए बिल्कुल क्लियरली बता देना चाहता हूँ। दूसरा नोटिस दोस्तों आपका ये है, the commission has been received a number of representations from the aspiring applicants of aforesaid examination requesting for correction oblique modification oblique change in photographs और other columns of their online application form. तो मैं आपके लिए सिंपल तरीके से बता दूं कि दोस्तों एसएससी के लिए बहुत सारी कंप्लेंट्स ये यहाँ पर रिसीव हो रही थी कि जो ऑनलाइन फिलअप कर चुके हैं उनने क्या किया है दोस्तों, कैंडिडेट्स ने कुछ गलती कर दी है। कहीं ने किसी ने फोटोग्राफ पर सिग्नेचर करके अपलोड नहीं किया है, किसी ने फॉर्म को फिलअप करते समय अपनी एज गलत कर दी, किसी ने अपनी डेट ऑफ बर्थ मतलब ठीक से नहीं डाली है, किसी ने नाम की स्पेलिंग में मिस्टेक कर दी। तो बहुत सारी ऐसी मिस्टेक हो रही थी बच्चों से, जिससे एसएससी की तरफ से दोस्तों ये एसएससी से इन्होंने रिक्वेस्ट की थी कि हमारे लिए करेक्शन का मौका दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पर एसएससी ने साफ-साफ मना कर दिया है। आप देख सकते हैं, पैरा टू पढ़ सकते हैं इस नोटिस के, in the context attention is drawn to para 8.6 of the notice of the aforesaid examination, which clearly specify that before submission of the online application, candidate must check the check that they have filled correct detail in each field of the form. ठीक है, after submission of the form, online application form, no change, correction, modification will be allowed under any circumstances. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों request received in this regard in any form like post, fax, email, by hand, etcetera shall not be entertained. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों पैरा 8.6 में उन्होंने पहले ही क्लियर कर दिया था। चलो हम देख लेते हैं पैरा 8.6 क्या कहता है इनका, जिसमें उन्होंने बताया है कि पैरा 8.6 में हमने क्लियरली मेंशन किया था कि भैया आपका जो करेक्शन है वो कोई भी करेक्शन नहीं माना जाएगा। ठीक है, पैरा 8.6 है तो हम 8.6 में आ गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों बोल्ड में उन्होंने बोला है, आप यहाँ पर मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। इन्होंने बोल्ड में बोला है कि before submission of the online application candidate must check that they have filled correct details in the each field of the form. After submission of the online application form no change, correction, modification will be allowed under any circumstances. Request received in this regard in any form like post, fax, email, by hand, etc. shall not be entertained. तो दोस्तों 8.6 पैरा में इन्होंने जो फर्स्ट इनका नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसमें उन्होंने साफ-साफ बोला था कि भैया आपके लिए कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा, इसलिए आप जो है वो डिटेल को मतलब फॉर्म को सबमिशन से पहले अच्छे से आप अपने फॉर्म को चेक कर लें कि आपके आपसे कोई गलती तो नहीं हुई है। तो दोस्तों यहाँ पर एक तो नोटिस था आपका पोस्ट का, जो आपको ओबीसी में दो पोस्ट कम हुई है। दूसरा पोस्ट, दूसरा नोटिस है कि आपका आपने जो फॉर्म फिलअप किया है उसमें आपके लिए कोई भी करेक्शन के लिए मौका नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी फर्स्ट में जो जब ये नोटिस आया था तो मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपके लिए साफ-साफ बता भी दिया था कि एसएससी की तरफ से दोस्तों ये 8.6 जो पैरा है उसको मैंने ठीक से पढ़ के बताया था। मैंने साफ-साफ क्लियरली मेंशन किया था कि एसएससी की तरफ से ये ब-, बता दिया गया है कि दोस्तों अगर आपने कोई भी गलती की तो फ्यूचर में आप उसको करेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो आपने वो वीडियो शायद मेरी नहीं देखी होगी, इसलिए काफ़ी सारे बच्चों ने गलती की है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मैं उन युवाओं से जिन्होंने अभी तक इस भर्ती के लिए फॉर्म फिलअप नहीं किया है, तो आप अपने फॉर्म के लिए अच्छे से फिलअप करें, उसमें कोई भी गलती नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कोई भी करेक्शन का आपको मौका नहीं दिया जाएगा। तो जिनके दोस्तों फॉर्म में करेक्शन के लिए ज़रूरत है उनके लिए अब कोई भी चांस नहीं है, उनका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो आपने अगर ऐसी गलती की है तो बहुत दुख की बात है, आपको ये फॉर्म अच्छे से पढ़ लेना चाहिए था उसके बाद में, और जिन्होंने ये फॉर्म नहीं भरा है तो वो ये गलती ना करें, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अगर आपने हमारे YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि अगर आपने हमारे चैनल की ये वीडियो देखी होती तो आप ये गलती नहीं करते। हमने साफ-साफ बोला था आपसे कि यहाँ पर कोई भी करेक्शन का मौका आपके लिए नहीं दिया जाएगा। ये पैरा 8.6 जो है वो हमने अच्छे से आपके लिए पढ़ के बताया था, ठीक है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था। तो बहुत तो बुरी खबर है, वैसे तो ये करेक्शन का मौका दिया जाता तो काफ़ी अच्छा रहता, लेकिन यहाँ पर आपको करेक्शन का मौका नहीं दिया गया, जिससे काफ़ी सारे कैंडिडेट्स की पोस्ट जो, जो फॉर्म है दोस्तों वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो उनके लिए बहुत बुरी खबर है, उनका पैसा तो गया ही, जो भी उन्होंने फ़ी मतलब पेमेंट में उन्होंने जो फ़ी दी थी मतलब इस फॉर्म को अप्लाई करते समय, वो तो उनका गया ही, लेकिन पैसे की बात नहीं है यहाँ पे। यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि आपका जो एक भर्ती का चांस था वो निकल गया, और वो भी दिल्ली पुलिस में आपके लिए जो भर्ती होने का एक सुनहरा मौका दिया जा रहा था वो आपके हाथ से निकल गया एक छोटी सी गलती की वजह से। तो दोस्तों मैं आपसे बस यही रिकमेंड करूँगा कि आप किसी फालतू यूट्यूबर का चैनल को सब्सक्राइब ना करें जो आपके लिए पूरी की पूरी जानकारी नहीं देते हैं। अगर आप मेरी वीडियो देखेंगे तो मैंने आपको साफ-साफ बताया था कि आपका जो है वो फॉर्म में कोई भी करेक्शन का मौका नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि हम आपके लिए दोस्तों करेक्ट डिटेल देते हैं। और अगर आप हमारे चैनल की वीडियो को देख के फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो मैं आपको गारंटी के साथ में कह सकता हूं कि आपसे कोई भी गलती ना होगी, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube Channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।